हेलो दोस्तों, मैं विजय भारद्वाज, आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग देखने वाले हैं उत्तर प्रदेश स्पेशल से बनने वाले क्वेश्चन है जो उत्तर प्रदेश का भौगोलिक क्षेत्रफल से होगा, उत्तर प्रदेश के जो वन्यजीव अभ्यारण्य है, पक्षी अभ्यारण्य है, इनसे होगा। पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के कितने भाग पर वन होना चाहिए? एक बात की इसका कर रहा है तो देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के और किस नीति के अनुसार, तो राष्ट्रीय नीति के अनुसार, राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार, वन नीति के अनुसार की बात कर रहा है। ऑप्शन दिया है ए एक बटा चार भाग पर, बी दिया है एक बटा दो भाग पर, सी दिया है एक बटा पांच भाग पर और डी है एक बटा तीन भाग पर। तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ठीक, राष्ट्रीय वन नीति की जो स्थापना हुई थी यह हुई थी उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में, और इसे नीति में यह कहा गया कि देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के एक बटा तीन भाग पर क्या होना चाहिए, एक बटा तीन भाग पर होना चाहिए, वन होना चाहिए। अच्छा, अगर यही परसेंटेज हम बात करें पर्वतीय क्षेत्र की, पर्वतीय क्षेत्र की कि पूरे पर्वतीय क्षेत्र में कितना वन होना चाहिए, तो दो तिहाई वन होना चाहिए पर्वतीय क्षेत्रों पर। दो बटा तीन भाग क्या होना चाहिए, कुल क्षेत्रफल के दो बटा तीन भाग पर वन होना चाहिए। और अगर मैदानी इलाकों की बात किया जाए, मैदानी इलाके में तो जितनी मैदानी इलाके हैं उसके एक बटा चार भाग पर क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। ठीक, ये नीति कौन बना बता रही है, तो राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ अट्ठानवे के द्वारा। अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश की द्वितीय वन नीति की, तो उत्तर प्रदेश की द्वितीय वन नीति में उन्नीस सौ अट्ठानवे के अनुसार यह कहा गया कि प्रदेश के कुल क्षेत्रफल का तैंतीस परसेंट भाग पर, तैंतीस परसेंट भाग पर वन होना चाहिए। ये किसकी है, तो ये प्रदेश की है। और यहाँ जो एक बटा तीन भाग दिख रहा है ये पूरे पूरे देश के भौगोलिक क्षेत्रफल के भाग पर दिख रहा है। इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश में सर्वप्रथम उन्नीस सौ सत्तावन में, प्रदेश में सर्वप्रथम उन्नीस सौ सत्तावन में किस वन्यजीव विहार की स्थापना की गई थी? पहला ऑप्शन है चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार चंदौली। चंद्रप्रभा प्रभा जो जन्म वन्यजीव विहार है वह उत्तर प्रदेश के चंदौली जिले में है। हस्तिना वन्यजीव विहार मेरठ में है और रानीपुर वन्यजीव विहार बांदा जिले में है। किशनपुर वन्यजीव विहार लखीमपुर खीरी में है। ठीक, तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए होगा चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार चंदौली में इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में, और यही उत्तर प्रदेश का प्रथम वन्य जीव विहार है। उत्तर प्रदेश का प्रथम वन्य जीव विहार है कौन, तो चंद्रप्रभा चंदौली का, है ना। यह सबसे पहला वन्य जीव विहार है। यह उत्तर प्रदेश का, उत्तर प्रदेश का प्रथम वन्यजीव विहार है, प्रथम वन्य जीव विहार है, वन्य जीव विहार है। ठीक, अन्य क्या इसकी पुरानी बात है, अगर क्वेश्चन आए कि सबसे पुराना वन्यजीव कौन विहार कौन सा, तो जो सबसे प्रथम होगा वही सबसे पुराना होगा, इसका मतलब यही होगा। अन्य की बात किया जाए, जो हस्तिनापुर वन्यजीव विहार है यह कहाँ बताया, मेरठ में है। उत्तर प्रदेश का, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार है। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार कौन सा है, तो हस्तिनापुर वन्यजीव विहार जो मेरठ में स्थित है, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार है। ठीक, तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में यूरेनियम उपलब्ध है। उत्तर प्रदेश में यूरेनियम उपलब्ध है। पहला ऑप्शन है ललितपुर, दूसरा है झांसी, तीसरा है चित्रकूट, चौथा है हमीरपुर। इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में एकमात्र जिला ललितपुर है जिसमें यूरेनियम पाया जाता है और पूरे उत्तर प्रदेश के पचहत्तर जिलों में किसी में भी यूरेनियम नहीं पाया जाता है। अन्य की अगर हम बात करें तो प्रदेश का सबसे पहला जो प्रदेश का सबसे बड़ा कोयला जो क्षेत्र है, ठीक, तो उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र कोयला क्षेत्र जो है वह है सिंगरौली। सिंगरौली सिंगरौली कहाँ है? तो यह है सोनभद्र जिले में, सोनभद्र जिले में है सिंगरौली। और सिंगरौली जो है यह है उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र है। और एक जो अभ्रक होता है, अभ्रक क्वेश्चन कभी कभी आता है कौन सा एक भारत उत्तर प्रदेश में नहीं पाया जाता है, तो अभ्रक उत्तर प्रदेश के किसी जिले में नहीं पाया जाता, अभ्रक किसी भी जिले में नहीं पाया जाता है, किसी भी जिले में नहीं पाया जाता अभ्रक, यानी उत्तर प्रदेश में मिलता ही नहीं है। तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है द ऑपरेशन ग्रीन परियोजना का उत्तर प्रदेश में सारा शुभारंभ हुआ था। ऑपरेशन ग्रीन परियोजना का आरंभ उत्तर प्रदेश में हुआ था उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ पंचानवे में, दो हज़ार एक में, दो हज़ार पाँच में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दो हज़ार एक में ऑपरेशन ग्रीन परियोजना का शुभारंभ हुआ था। और इसका बस एक समय कितना था, तो एक जुलाई समय था, एक जुलाई दो हज़ार एक को उत्तर प्रदेश में ऑपरेशन ग्रीन परियोजना का शुभारंभ किया गया था। और इसका जो मुख्य उद्देश्य था यह वृक्षारोपण को प्रोत्साहन देना। किसको? तो वृक्षारोपण, वृक्षारोपण को प्रोत्साहन वृक्षारोपण को प्रोत्साहन देना यह इसका मुख्य उद्देश्य था। तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न देशों में से कौन सा वृक्ष पर्यावरणीय संकट उत्पन्न करता है? अगला क्वेश्चन है, निम्न देशों में से, दोस्तों इसको ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो देशों है या नहीं होगा, ठीक। इसमें क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वृक्ष पर्यावरणीय संकट उत्पन्न करता है? मतलब ऐसा कौन सा वृक्ष है जो पर्यावरण के लिए हानिकारक है, पर्यावरण को नुकसान पहुंचाता है। इसमें पहला ऑप्शन है बबूल, दूसरा है नीम, तीसरा है अमलतास और चौथा है यूकेलिप्टस। तो इसका आंसर हो जाएगा यूकेलिप्टस। और जो यूकेलिप्टस होता है इसको पर्यावरण का आतंकवादी कहा जाता है। पर्यावरण पर्यावरण का आतंकवादी, पर्यावरण का आतंकवादी अगर पूछा जाए किसे कहा जाता है तो वह आंसर हो जाएगा यूकेलिप्टस। अच्छा, क्यों कहा गया, क्यों यूकेलिप्टस का जो वृक्ष है यह पर्यावरण के लिए संकट उत्पन्न करता है? कारण यह है कि जो यूकेलिप्टस पौधा होता है यह पानी का खपत ज्यादा करता है, यानी कि जल का खपत बहुत ज्यादा करता है। जहां पर यूकेलिप्टस लगाया जाता है वहां के अधिकांश क्षेत्रों का पानी क्या करता है, सोख लेता है, यानी पानी की कमी होने लगती है अन्य पौधों के लिए। तो अन्य पौधे क्या होते हैं, पानी की कमी के कारण डेड हो जाते हैं। इसी वजह से यूकेलिप्टस को पर्यावरण का क्या कहा जाता है, आतंकवादी कहा जाता है, और यह पर्यावरण के लिए क्या करता है, खतरा उत्पन्न करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, प्रदेश में नवाबगंज पक्षी विहार की स्थापना की गई गाजियाबाद में, गोंडा में, रायबरेली में, उन्नाव में। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Unnao. Unnao में नवाबगंज पक्षी विहार की स्थापना सबसे पहले किया गया था उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में। कब किया गया था? तो उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में नवाबगंज पक्षी विहार की स्थापना की गई थी और वर्तमान में इसका नाम बदल कर रख दिया गया है शहीद चंद्रशेखर आजाद। नाम क्या है? शहीद चंद्रशेखर आजाद, चंद्रशेखर आजाद पक्षी विहार, पक्षी विहार किसे बनाया गया है? तो इसी नवाबगंज पक्षी विहार को बना दिया गया है, नवाबगंज पक्षी विहार को। और यह यह उत्तर प्रदेश का सबसे पहला पक्षी विहार है। ठीक, नवाबगंज पक्षी विहार जो है यह उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना या सबसे पहला कह सकते हैं। क्यों? जो कुछ जो सबसे पहला होगा वही सबसे पुराना होगा। तो अगर पूछे सबसे पहला कौन सा है, सबसे पहला कौन सा है, तब भी नवाबगंज पक्षी विहार। सबसे पुराना कौन सा है तो वह भी नवाबगंज पक्षी विहार ही होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
अगला क्वेश्चन है, प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना किया गया? सांडी पक्षी विहार, नवाबगंज पक्षी विहार, समान पक्षी विहार, सूर सरोवर पक्षी विहार। तो अभी इसको बताया गया नवाबगंज पक्षी विहार की स्थापना सबसे पहले की गई है और यह कब स्थापित किया गया? तो उन्नीस सौ चौरासी में स्थापित किया गया था। जो सांडी पक्षी विहार है यह हरदोई में है, जिले का नाम है हरदोई, हरदोई में सांडी पक्षी विहार है। समान पक्षी विहार जो है यह है मैनपुरी में, मैनपुरी में पड़ रहा है समान पक्षी विहार। और जो सूर सरोवर पक्षी विहार है यह आगरा में, ये आगरा में है। इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश का सर्वाधिक विस्तृत पक्षी विहार कौन सा है? प्रदेश का सबसे विस्तृत पक्षी विहार कौन सा है? समान पक्षी विहार, नवाबगंज पक्षी विहार, लाख बहोसी पक्षी विहार, सांडी पक्षी विहार। तो इसका आंसर हो जाएगा लाख बहोसी पक्षी विहार उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा पक्षी विहार है, है ना। यह कहाँ पर है? तो लाख बहोसी पक्षी विहार है कन्नौज में। जगह का नाम कौन सा है? कन्नौज है। और ये उन्नीस सौ अट्ठासी में स्थापित किया गया था। अगर सबसे छोटे पक्षी विहार की बात की जाए, चूंकि सबसे विस्तृत कौन हो गया? लाख बहोसी पक्षी विहार हो गया। सबसे छोटा पक्षी विहार, सबसे छोटा पक्षी विहार, सबसे छोटा पक्षी विहार है पटना पक्षी विहार, पटना, पटना पक्षी विहार प्रदेश का सबसे छोटा पक्षी विहार है और यह एटा में है, एटा में है। क्वेश्चन है, सुमेलित करना है, इसमें देखना है कौन सा सुमेलित है। दोस्तों इसमें अगर देखें तो इसमें टाइपिंग वाले व्यक्ति ने क्या किया है, ऑप्शन ही नहीं रखा है। फिलहाल हम लोग इसको देख लेते हैं इसमें कौन किस पे तीर जाएगा, चूंकि ऑप्शन तो इसमें से गायब हो गया है। ठीक, नवाबगंज पक्षी विहार अभी आपको बताया गया कि ये कहाँ है, उन्नाव में है। ठीक, और ओखला पक्षी विहार जो है, ओखला ये है गौतम बुद्ध नगर में। समसपुर पक्षी विहार जो है यह कहाँ पर है? तो यह पड़ रहा है रायबरेली में। समसपुर पक्षी विहार रायबरेली में है। और पार्वती अंगरा अरंगा पक्षी विहार जो है यह गोंडा में। तो इसको देखेंगे, ये तीर जो है अलग अलग पक्षी विहारों पर जाएंगे, अलग अलग जगहों पर। ठीक, अगला क्वेश्चन है, सोनभद्र में निम्नलिखित धातुओं में कौन पाई जाती है? सोनभद्र में निम्नलिखित धातुओं में कौन पाई जाती है? यूरेनियम पहला दिया है, है ना। तो आपको अभी पिछले क्वेश्चन में बताया गया था यूरेनियम बस केवल उत्तर प्रदेश के एक ही जिले में है, ललितपुर में। जिले का नाम क्या है? ललितपुर।
ललितपुर में अगर यूरेनियम केवल पाया जा रहा है तो इसका मतलब यह हुआ कि सोनभद्र में नहीं पाया जाता है। सोनभद्र में ऑप्शन नंबर जो बी दिया है एल्डालुसाइट ये भी है, पायराइट ये भी है, डोलोमाइट यह भी है, मतलब बी सी डी तीनों पाए जाते हैं। तो इसके अनुसार ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ठीक, इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष जो कभी सामाजिक वानिकी में लोकप्रिय था लेकिन अब एक पारिस्थितिकी आतंकवादी माना जाता है? अभी आपको बताया गया कि वह है यूकेलिप्टस। यूकेलिप्टस है इस वक्त पर्यावरण का उग्रवादी माना जाता है। इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश का सबसे छोटा वन्य जीव विहार कौन सा है? प्रदेश का सबसे छोटा वन्य जीव विहार कौन सा है? इसमें ऑप्शन दिया है महावीर स्वामी वन्य जीव विहार ललितपुर। महावीर स्वामी वन्य जीव विहार कहाँ है? तो ललितपुर में है। रानीपुर वन्य जीव विहार कहाँ है? तो बांदा जिले में है। चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार कहाँ है? तो चंदौली में है। और कतरनिया घाट वन्य जीव विहार कहाँ है? तो यह बहराइच जिले में है, है ना। तो अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के आंसर का, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, Mahavir Swami वन्य जीव विहार उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा वन्यजीव विहार है और यह कहाँ है? तो ललितपुर में है। इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सुरहा ताल पक्षी विहार अवस्थित है। सुरहा ताल पक्षी विहार स्थित है। इसका ऑप्शन है आजमगढ़, दूसरा है हरदोई, तीसरा है प्रतापगढ़, चौथा है बलिया। तो सुरहा ताल पक्षी विहार जो है वह है बलिया जिले में। ठीक, इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? इसमें ऑप्शन दिया है आपका कोयला सोनभद्र, ठीक, कोयला दिया है सोनभद्र, बलुआ पत्थर दिया है मिर्जापुर, सिलिका बालू दिया है इलाहाबाद, यूरेनियम दिया है झांसी। ध्यान दीजिएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। क्यों? चूंकि यह सही सुमेलित नहीं है। कोयला सोनभद्र में पाया जाता है, बलुआ पत्थर मिर्जापुर जिले में पाया जाता है और सिलिका बालू जो है इलाहाबाद में पाया जाता है। लेकिन यूरेनियम अभी आपको बताया गया था कि जो यूरेनियम है यह केवल ललितपुर राज्य जिले में है, ललितपुर जिले में पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार है। प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार है। इसमें ऑप्शन है चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार चंद्रौली में है, किशनपुर वन्यजीव विहार, हस्तिनापुर वन्यजीव विहार और रानीपुर वन्यजीव विहार। तो इसका जो ऑप्शन होगा या होगा ऑप्शन नंबर सी। प्रदेश का सबसे बड़ा जो वन्यजीव विहार है यह है हस्तिनापुर वन्यजीव विहार। ठीक, अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में पाया जाने वाला प्रमुख खनिज है। उत्तर प्रदेश में पाया जाने वाला प्रमुख खनिज है तांबा, ग्रेनाइट नहीं पाया जाता है प्रमुखता से। लाइमस्टोन तथा डोलोमाइट यह भी नहीं पाया जाता प्रमुखता से। अगला है राक फास्फेट डोलोमाइट, यही ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर सी सही है। उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाला प्रमुख खनिज जो है यह राक फास्फेट और डोलोमाइट है। ठीक, अब कुछ हम अन्य बात कर लेते हैं इस टॉपिक से संबंधित जहां से क्वेश्चन आते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में घड़ियाल प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में यानी यूपी में घड़ियाल घड़ियाल प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? तो दो जगह स्थित है। एक है कुकरैल, कुकरैल कुकरैल जो आपका वन है यह कहाँ है? तो लखनऊ में है। कुकरैल वन जो है लखनऊ में है। दूसरा जगह कहाँ है उत्तर प्रदेश में? तो कतरनिया घाट है ना, कतरनिया घाट है। और कतरनिया घाट अभी आपको बताया गया था कि यह है बहराइच जिले में, बहराइच बहराइच में है। ठीक, अन्य जो क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन आता है उत्तर प्रदेश में गंगा डॉल्फिन मछली गंगा नदी में कहाँ से कहाँ तक के बीच में पाई जाती है? कौन मछली? तो गंगा डॉल्फिन डॉल्फिन मछली, गंगा डॉल्फिन मछली उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद से लेकर, इलाहाबाद बोले तो प्रयागराज, इलाहाबाद से लेकर मिर्जापुर, मिर्जापुर के बीच में पाई जाती हैं गंगा नदी में डॉल्फिन, डॉल्फिन पाई जाती हैं, है ना। अगला क्वेश्चन कभी कभी आता है कि प्रदेश का एकमात्र नेशनल पार्क कौन सा है? प्रदेश का एकमात्र नेशनल पार्क, तो जो नेशनल पार्क है, नेशनल राष्ट्रीय उद्यान है, वह है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। कौन सा है? तो वह है दुधवा, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। और दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो है यह है लखीमपुर खीरी में, लखीमपुर खीरी में स्थित है। इसकी जो स्थापना हुई थी वह हुई थी एक फरवरी उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी को, उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी को इसकी स्थापना हुई थी। प्रदेश में अगर हम बात करें कुल वन्यजीव अभ्यारण्य की तो चौबीस वन्य जीव अभ्यारण्य है पूरे प्रदेश में, चौबीस वन्यजीव अभ्यारण्य है और ग्यारह वन्य जीव विहार हैं, ग्यारह वन्य जीव विहार हैं और तेरह पक्षी विहार हैं, तेरह पक्षी विहार हैं। ठीक दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आता हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।